हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल वेद एकेडमी में। आज की वीडियो में हम जनसँख्या वृद्धि पर निबंध की स्टडी करने वाले हैं। देखिए, एग्जाम में सभी बच्चे निबंध लिखते हैं लेकिन सबके अच्छे मार्क्स नहीं आते। तो इस वीडियो में मैं आपको ऐसी ट्रिक बताऊंगा जिसको फॉलो करने के बाद आप निबंध लिखने में ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स लेकर आएंगे। तो आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल भी सब्सक्राइब कर लें ताकि जो भी न्यू अपकमिंग वीडियोस हैं उनके नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सकें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको रूपरेखा लिखनी होती है। कोई भी निबंध आपको लिख रहे हैं तो आपको सबसे पहले रूपरेखा लिखनी होती है। रूपरेखा लिखते टाइम आपको एक बात याद रखनी है, जितने पॉइंट्स आप लिख रहे हैं रूपरेखा में उतने ही पॉइंट की आपको अंदर डिटेलिंग करनी होती है। तो पहला पॉइंट हमेशा होता है प्रस्तावना और आखिरी पॉइंट उपसंहार होता है। तो सेकेंड पॉइंट है हमारा भारत में जनसँख्या वृद्धि के कारण। थर्ड पॉइंट है जनसँख्या वृद्धि से होने वाली हानियाँ। फोर्थ पॉइंट है जनसँख्या नियंत्रण से लाभ। फिफ्थ पॉइंट है हमारे देश के प्रयास। सिक्स्थ पॉइंट है हमारा जनसँख्या नियंत्रण के उपाय और सातवां हमारा उपसंहार है। ये हमारे पॉइंट्स हो गए। अब देखिए आ गई ट्रिक की बात। ट्रिक हमें क्या करनी है, क्या लगानी है कि आपके ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स आएँ। तो जो भी निबंध आप लिख रहे हैं उससे रिलेटेड आपको कुछ नारे, कुछ कोट्स पता होने चाहिए। ये चीज़ें आपके निबंध को काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव बना देंगी, क्योंकि सभी बच्चे ये ट्रिक फॉलो नहीं करते। आप फॉलो कर रहे हैं तो आपके पास कुछ नॉलेज होगा, कुछ आपने पढ़ा होगा, इसलिए आप कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें कर रहे हैं। तो ये आपका इंप्रेशन अच्छा डालेंगे एग्जामिनर की नज़रों में और आप ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स स्कोर कर पाएंगे। तो कोट है हमारा, हिंदू हो या मुसलमान, एक परिवार एक संतान। काफ़ी ज़्यादा ईजी है और सुनने में भी अट्रैक्टिव लग रहा है। हिंदू हो या मुसलमान, एक परिवार एक संतान। उसके बाद हम पहला पॉइंट हमारा प्रस्तावना स्टार्ट कर देते हैं। देखिए आप चाहें तो स्क्रीनशॉट्स ले सकते हैं या आप नोट डाउन कर सकते हैं। देखिए जनसँख्या वृद्धि आज विश्व की सबसे गंभीर समस्या है। जनसंख्या की दृष्टि से चीन के बाद भारत का दूसरा नंबर आता है। चीन पहले नंबर पे है, उसके बाद हमारा नंबर आता है। अगर इसी तरह जनसंख्या बढ़ती रही तो वो दिन दूर नहीं जब हम चीन को पछाड़कर नंबर वन हो जाएंगे। जनसँख्या वृद्धि से अनेक समस्याएं अपने आप ही उत्पन्न हो जाती हैं। लगातार बढ़ती जनसंख्या किसी भी देश की प्रगति में एक रोड़ा है, लेकिन सबसे दुखद बात यह है कि हमारे देश की जनता इसके प्रति बिल्कुल भी जागरूक नहीं है। तो पहला पॉइंट है हमारा प्रस्तावना, आप स्क्रीनशॉट्स ले सकते हैं। उसके बाद हम फिर से एक कोट ऐड कर देते हैं, छोटा परिवार सुखी परिवार। देखिए काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रहा है सुनने में भी और याद करने में भी आपको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी। छोटा परिवार सुखी परिवार। सेकेंड पॉइंट हमारा आ जाता है भारत में जनसँख्या वृद्धि के कारण। तो भारत में जनसँख्या वृद्धि के अनेक कारण जैसे बाल विवाह, मनोरंजन के साधनों का अभाव, दरिद्रता, गर्म जलवायु, अशिक्षा, परिवार नियोजन का ज्ञान न होना, पुत्र प्राप्ति की इच्छा और अंधविश्वास। तो भारत में जनसँख्या वृद्धि के ये कारण हैं। उसके बाद फिर से हम एक कोट ऐड कर देते हैं, हम दो हमारे दो। देखिए काफ़ी ज़्यादा ईजी है, याद करने में प्रॉब्लम नहीं होगी। सेकेंड थर्ड पॉइंट हमारा आ जाता है जनसँख्या वृद्धि से होने वाली हानियाँ।
तो पहली है, जनसँख्या वृद्धि से महंगाई बढ़ेगी। जनसँख्या वृद्धि होगी तो खाने का संकट उत्पन्न होगा और लोग भूखे मरने लगेंगे। देखिए ज़मीन तो उतनी है और जनसंख्या बढ़ती जा रही है तो खाने की समस्या भी हमारे सामने उत्पन्न होगी। मारपीट, चोरी, डकैती बढ़ेगी। अधिक जनसंख्या से भौतिक सुख सुविधाएं, जो हमारी भौतिक सुख सुविधाएं होती हैं, रोटी, कपड़ा, शिक्षा, मकान, वो भी हमें नहीं मिल सकेंगी। सरकारी योजनाएं भी प्रभावित होंगी। प्राकृतिक संसाधनों का दोहन होगा और प्रदूषण बढ़ेगा। उसके बाद फिर हम एक कोट ऐड कर देते हैं, हमारा छोटा परिवार खुशियां हैं अपार। देखिए काफ़ी ज़्यादा इजी है और सुनने में भी अट्रैक्टिव लग रहा है। फोर्थ पॉइंट है हमारा जनसंख्या नियंत्रण से लाभ। तो मनुष्य, सभी मनुष्य सुखी एवं व्यवस्थित रहेंगे। छोटा परिवार होगा उतना ही खुशहाल होगा। सभी को अच्छी शिक्षा मिल सकेगी। यातायात की समस्याएं नियंत्रित रहेंगी। सभी को अच्छा भोजन मिलेगा। आवास की समस्याएं समाप्त हो जाएंगी। देखिए जनसंख्या नियंत्रण से क्या क्या लाभ हैं, तो सभी मनुष्य सुखी एवं व्यवस्थित रहेंगे। छोटा परिवार होगा उतना ही खुशहाल होगा। सभी को अच्छी शिक्षा मिल सकेगी। यातायात की समस्याएं नियंत्रित रहेंगी। सभी को अच्छा भोजन मिलेगा। आवास की समस्या समाप्त हो जाएंगी। नियमित तरीके से सरकारी योजनाएं चल सकेंगी। प्राकृतिक संसाधनों का दोहन नहीं होगा। पर्यावरण प्रदूषित नहीं होगा। जनसंख्या नियंत्रण से चारों ओर सुख समृद्धि और विकास की नदियां बहने लगेंगी। उसके बाद फिर से हम एक कोट ऐड कर देते हैं, कम बच्चे सुखी परिवार यही प्रगति का आधार। कम बच्चे सुखी परिवार यही है प्रगति का आधार। फिफ्थ पॉइंट है हमारा, हमारे देश के प्रयास। तो जनसँख्या वृद्धि को रोकने के लिए हमारी सरकारों ने कई प्रयास किए। पंचवर्षीय योजनाओं के अंतर्गत परिवार नियोजन कार्यक्रम लाया गया, लेकिन यह योजना देश के गांवों तक नहीं पहुंच सकी। देखिए सरकारों ने कई सारे प्रयास किए जनसंख्या को रोकने के लिए, पंचवर्षीय योजना लेकर आए, लेकिन इसका साइड इफेक्ट क्या हुआ कि यह गांवों तक नहीं पहुंच पाई। उसके बाद इस योजना के अंतर्गत केंद्र सरकार ने 146 और राज्य सरकारों ने 205 परिवार नियोजन केंद्रों की स्थापना की। दूसरी पंचवर्षीय योजना को गांवों तक पहुंचाया गया, पहली नहीं पहुंच पाई लेकिन दूसरी को पहुंचाया गया। तीसरी पंचवर्षीय योजना में गांवों तक लोगों को परिवार नियोजन का लाभ समझाया गया। पांचवी पंचवर्षीय योजना में परिवार नियोजन को संपूर्ण देश में लागू कर दिया गया। गांव-गांव में प्राथमिक उपचार केंद्र खोले गए। इन सब कार्यों में अंधविश्वास और अशिक्षा आड़े आया। पांचवी जो परिवार नियोजन योजना थी उसको गांव-गांव तक पहुंचा दिया गया और प्राथमिक उपचार केंद्र भी खोले गए, लेकिन ये सब करने में अंधविश्वास और अशिक्षा आड़े हाथ आया। उसके बाद फिर से हम एक कोट ऐड कर देते हैं, दो बच्चे उज्जवल भविष्य, अधिक बच्चे कहाँ भविष्य। दो बच्चे उज्जवल भविष्य, अधिक बच्चे कहाँ भविष्य। देखिए काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रहा है पढ़ने में भी। सिक्स्थ पॉइंट हमारा आ जाता है जनसंख्या नियंत्रण के उपाय। तो बाल विवाह पर रोक लगाई जाए, परिवार नियोजन कार्यक्रमों का व्यापक प्रचार प्रसार किया जाए, विवाह की आयु निश्चित की जाए, लड़की की आयु 20 से 21 और लड़के की आयु 25 वर्ष कर देनी चाहिए। गांव-गांव तक शिक्षा को बढ़ावा दिया जाए, दो से अधिक बच्चों पर सरकारी सेवाएं बंद कर दी जाएं, दो बच्चों के कानून को पूर्णतः लागू कर दिया जाए। देखिए जनसंख्या नियंत्रण के कौन-कौन से उपाय हैं, तो ये हैं हमारे बाल विवाह पर रोक लगाई जाए, परिवार नियोजन कार्यक्रम जो होते हैं उनका व्यापक प्रचार प्रसार किया जाए। विवाह की आयु निश्चित कर दी जाए, लड़की की आयु 20 से 21 और लड़के की 25 वर्ष कर दी जाए। गांव-गांव तक शिक्षा को बढ़ावा दिया जाए। दो से अधिक बच्चों पर सरकारी सेवा सेवाएं बंद कर दी जाएं। दो बच्चों के कानून को पूर्णतः लागू कर दिया जाए। उसके बाद कम बच्चों वाले परिवार को सरकार सम्मानित करे, जिनके कम बच्चे हैं उनको सरकार सम्मानित करे ताकि दूसरे लोगों में भी ये चीज़ करने के लिए मोटिवेशन आए। लोगों को परिवार नियोजन साधन अपनाने को प्रोत्साहित किया जाए। उसके बाद फिर से हम एक कोट ऐड कर देते हैं, जनसंख्या पर रोक लगाओ विकास की गति बढ़ाओ, जनसंख्या पर रोक लगाओ विकास की गति बढ़ाओ। लास्ट पॉइंट है हमारा उपसंहार। तो हमारे देश में जनसँख्या वृद्धि का प्रमुख कारण अशिक्षा और अंधविश्वास है। हमें समाज में व्याप्त कुरीतियों को मिटाना होगा, सरकारों को निरंतर प्रयास करने होंगे, जागरूकता फैलानी होगी, अधिक जनसंख्या के दुष्प्रभावों को समझाना होगा। हमें भी अपने कर्तव्यों को समझना होगा, सिर्फ सरकार को ये सब नहीं करना है, हमें अपने कर्तव्य समझने होंगे, हमें देश के प्रति वफादार होना होगा। अगर इसी तरह जनसंख्या बढ़ती रही तो हमारा देश गरीबी, भुखमरी, अपराधों की गिरफ्त में आ जाएगा। व्यक्तिगत तौर पर भी हमें प्रयास करने होंगे। ये हमारा उपसंहार होगा। फिर से हमें कोट ऐड कर देते हैं, बच्चों को ईश्वर का उपहार ना बताओ, अंधविश्वास से आबादी मत बढ़ाओ। बच्चों को ईश्वर का उपहार ना बताओ, अंधविश्वास से आबादी मत बढ़ाओ। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। एंड तक हमारे साथ बने रहने के लिए धन्यवाद।